खबरें जो हमें सीधा जोड़ती हैं आपसे जिनका आपकी जिन्दिगी पर होता है सीधा असर खबर का मतलब है एक भरोसा और आपका भरोसा है हमारी जिम्मेदारी ATL TV भरोसा अलवर का भूपेंदर यादों के कैमिनेट में आने पर अलवर वास्यों ने समस्याओं के समाधान की संजोई आस इस्टन कैनाल पर अमल और NCR से मुक्ते सहित इस्ताने उद्योगों में जोग की भी है अपेक्षा वही भासपाईयों ने मनाया जश्न वेटरनरी होस्पिटल में पशू मित्र की मोद के मामने में मिनी सचेवाल पर किया धरना परदर्शन परिजनों ने हत्या के लगाए आरोप और मांगा मुआउजा समर्थन मुल्य के बजाए खोले बाजार में गेहों बेचने के लिए रोजान दिखा रहे एक किसान हाथ वाथ भुक्तान मिलना है वजय और पानी नहीं मिलने पर पंप हाउस पर किया परदर्शन इसके अलकापूरी में बनी समस्या और अब खबरे विस्तार से टीम मोदी का एहम हिस्सा भुपेंदर यादव अपेक्षाओं के अनुरूप कैबिनेट का हिस्सा भी बन गए हैं इसके बाद से भासपाई जश्न मना रहे हैं और अलवर वासी पानी मिलने एंस्यार से अलवर को बाहर निकाले जाने और यहां के उद्योगों में स्थानी युवाओं को परियाप्त जोब जैसी उमीदे जता रहे हैं जैसी की उमीद थी प्रदानवंतरी नयंदर मोदी ने भुपेंदर यादव को फिर से अपनी कैबिनेट का अंग बना लिया है हाली उडिसा विदान सभा में भासपा ने बहुमत हासिल किया है और अलवर में मतदान संपन होने के बाद हफ्तों तक भुपेंदर यादो ने वहां डेरा डाला था इससे पहले भी कई मोकों पर ओम मातर और भुपेंदर यादो को दिगज अमिज शाह ने प्रमुक जिम्मेदार या सोपी है पिछले कैबिनेट में भी मंतर रहे भुपेंदर यादो के साथ इस बार बदलाव इस मायने में है कि वे राज सभा के बजाए अलवर से लोकसभा सदसे चुने गए हैं ऐसे में अलवर वास्यू की अपेक्षा बढ़ गई है इन अपेक्षाओं का जिक्र करें इससे पहले आपको बताते कि गतरात्री भास्पाईयों ने किस तरह जश्न मनाया प्रदामंत्री नेरंद्र मोधी ने तीसी बार प्रदामंत्री पद की शपतली और भुपेंद्र यादो कैबिनेट मंत्री बने वैसे ही अंबेडकर नगर कारल में लाइप प्रसाड़न के मध्धे मिठाई बटने शुरू हो गई यहां आतिश भाजी भी हुई उदरे सवसपर भासपा के पूर जिलादर्ग धर्वेश शर्मा भी मोजूद रहे साथ ही काहा कि प्रदामंत्री नेरंद्र मोधी साइथ उनके मंत्र मंडल के समस्दस है इमांदारी से काम करेंगे वे देश को विक्सित बनाने के लिए लगातार काम करते रहेंगे यह भारत का सभाग्य है और भारत वासियों का सभाग्य है कि इस देश को दिल से प्यार करने वाले और देश पर न्योचावर होने वाले लोगों की सरकार बनी है बन रही है शबत हो रही है और मैं ये बात दावे से कह सकता हों कि इस समय मंत्रि मंडल में जो लोग भी मंत्री बंढराए तो देशकी सेवा के लिए दे शेयर की रक्षा के लिए किसी भी सीमा तक जा सकते हैं कोई भी कीमत स्वार्थी नहीं यह फ़ष्टाचारी नहीं है यह परिवार बाद ही नहीं है हमको इन सब पर गर्व है वही सबसब पर जिलाव पादक्ष देशाज वर्मा ने कहा कि भुपेंदर यादव अपने किये हुए वादों को पूरा करेंगे और EACP की योजना को पूर्ण करवाएंगे उधर जिला मामंतरी रामतार चोधरी ने का कि देश को गर्व महसूस हो रहा है इस एतियास एक्षण को लेकर भासपा के जिला कारल को रोशनी से सजाय गया है अलवर के संसत भुपेंदर सिंग यादोबी कैमिनेट मंतरी के रूप में पानी की विवस्ता साइथ भरपूर विकास करेंगे वहीं उन्होंने राष्टे लोगगल के अद्धक्ष जैन चोधरी को भी मंतरी की रूप में जगे दिये जाने पर खुशी व्यक्त की है हमारे दिल को जोने वाला विशे है कि अलवर में भुपेंदर और देश में भारत में नरेंदर ये जरितार्त है नरेंदर मोदी जी के तीसरी बार प्रदान मंतरी बनने से अब भारत निश्चिती विक्षित राष्ट बनेगा बारत आत्म निरबर बन रहा है बारत एक सुर्ध्षित राष्ट मन रहा है अलवर को मिलेगा राजस्दान को मिलेगा अलवर का विकास होगा और बहुत जल्दी पानी के चेत्रे में हमारी इ-RCP को बहुत अच्छी तरे से अलवर में लाग آپ करेंगे हर जगे पानी पहुंचाएंगे और बड़े इंडरेस्टी एरिये और रोजगार हमारे बोपेंदर जी मान्य मंत्री जी यहां अलवर को लाएंगे इससे अलवर का सुनिश्चित भी कास होगा राजस्तान का जैंदर चोधरी का नाम एक ऐसा नाम है जो किसान सीधा किसान से जुड़ा हुआ है वह हमारे भारत रतन चोधर चरण सिंग जी के पोते हैं और किसान वर्ग जाट वर्ग से आते हैं इस निश्चिती इससे किसान वर्ग सा देगा और किसानों बेतम काम हो और वहीं केवल भास्पा कारले ही नहीं बलकि कई अन्य स्थानों पर भूपेंद यादों खुद एक अधिवक्ता हैं उन्होंने का कि जिले के विकास कार्यों को अब तेजी से गति मिलेगी वहीं अलवर में पेजल सिवरे सरिस्का में एलिवेटर रोड और रोजगा सई तमाम समस्याओं का जल्दी निप्टा रहोगा अनेक वकीलों ने कोट परिसर में आतिशबाजी की और एक दूसी को मिठाए खिलाई यहां मुझूद बाहजपा व्यवक्ता इम वकील जीतें शर्माने भी अपने विचार रखे लोग है काम भी बढ़ेगा कोट भी बढ़ेंगी अवके लोग प्रफाइद होगा और जितनी समस्या है जो भी बात सामने आएगी वह अपने मैनस से पूरी लगन से काम करेंगे जो कि भारत सरकार केंदर केंडरी है मंत्री करूं में कल सपत लिए उससे पूरा अधिवक्त अधिवक्ता परिश्यत के यह महामंत्री और अध्यक्स रह चुके हैं इसलिए अधिवक्ता परिश्यत की और से भी उनको बहुत-बहुत धन्यवाद कि उन्होंने इस मुकाम पर अलवर को पहुचा है और अलवर का विकास करने के लिए वो जी जान से कौसिस करेंगे पकिलों की समस्य जो है सबसे मिनी सच्वाल के अंदर चैंबर की है निसकीरी हमने पूर में भी दिमांड रखी थी उस दिमांड को हमारे विदायक मोदे और बन मंत्री मोदे संजे सर्मा ने विदान सभाएं पिछली बार भी उठाए था और अब भी उनसे बात चीतरी तो पूरी तरह खुशी है और उनके इस मंत्री बनने के उफ्लक्स में अधिक्ता समाज के द्वारा ये मिठाई बटेगी है और ये आतिस बजी की गई है हम उनको सुब कामना देते हैं और निश्चित रूप से वकीलों के लिए काम करेंगे पूरे जिले के लिए काम करेंगे जो तीसरी बार मानने परदान मंत्री नेरिंद मोदी जी तीसरी बार देश के परदान मंत्री बने समस्त केविनेट मंत्री मंदल को सबसे बड़ी खुशी की बात मानने बुपेंदर यादो जी की अलवर लोग सभा से एतियासिक जीत हुई जीत के बाद उनको केविनेट म परदेश की सभी समझ्चाओं को जोर जार से उठाएंगे और एक भाजिरत के रूप में अलवर में विकास का काम होगा। जीतिन सिंग जब सांसत बने तो कोंग्रेस ने केंद्य राज्य मंत्री बनाने के अलावा पार्टी में लगातार महासचिव और सचिव जैसे जिमेदारी सोपी। भासपा में केंद्य मंत्री सहित संगठन के एम पदों पर रहते आई भूपेंद्र यादों का अलवर से जु मंत्री बनाया गया है इनमें शामिल अलवर सांसर भूपेंद्र यादों जहां दूसी बार मंत्री बने हैं महीं बीजेपी नेट्वत में उडिशा का ओपजर्व निक्त किया है वे राजनाज सिंग के साथ ओडिशा में ने मुख्यमंत्री के चैन की प्रक्रिया में एहम रोलने भाएंगे ओडिशा सरकार का शपत ग्रण समहारों 12 जून को होगा इस प्रदीश में पहली बार भासपा की सरकार बनी है गोदलवे की भूपेंद्र यादों का जर्म रास्तान के अजमिर में 30 जून 1979 को हुआ था वे कोलिस के दिनों से ही राजनीती में सक्रिय रहे वर 2010 में उन्हें BJP का राष्टे सचिव बनाया गया था साथिव ने पहली बार 2012 में राजसभा से सांसत चुना गया इसके बाद दोबारा राजसभा सांसत चुने जाने पर जुलाई 2021 में उन्हें मोदी मंत्रि मंदल में शामिल किया गया इस बार यादों अलवल लोगसभ सीट से चुनाव जीत कर सांसत बने हैं उदर जोतपुर से लगाता तीसी बार सांसत चुने गए गजिन सिंग शेखावाद विकानेर से चोती बार सांसत चुने गए अरजुन राम मेगवाल और अजमिर से लगाता दूसी बार सांसत बने भागिरत चोदरी को भी दी गई है और वहीं कोंग्रिस ने का है कि केंद्र की एंडिये सरकार का डिर्ड साल चलना भी मुश्किल है पार्टी नेता अवैस सैनी के अनुसार इस बार जनता ने भासपा को बहुमत नहीं दिया है वहीं प्रदामंत्री को मजबूरी में एंडिये के घटक दलों के साथ स इंडिया गटबंदन ने बहुत बड़ा राइस किया है पापी पाखंडी धरम और जाती के आधार पर सत्ता परकाबिल होने वाले लोगों के खिलाब धरम के इंठेकेदारों के खिलाब न्याय की यात्रा करके न्याय को आम जन तक पहुंचाने का कारिय करके आज जो राम को लाएं हैं हम उनको लाएंगे अयुद्य हमें जो लोग चुनाव हार गे तो आप यह बात तैमान लोग कि राम राज इन से रूट गया है सडियंत्रकारी टीम है उसका बहुत जल्दी ही पतन होने वाला है यह आगाज है इस आगाज से साफ नजर आ गया राजस्ता मुरूत विपक्स मोंदी जी को सही काम करने के और प्यास करेगा घलत काया तो सव्ता में परिवस्बतन निष्चिता है मैं आप से काया आपको सब पता है जो चीज होने वाली है मोदी जी के साथ क्या होने वाला है और आप देखना देश की क्या इस्तिति होने वाली है देश में हर रोज कोई मंत्री रूठेगा कोई पायटी का मुख्या रूठेगा को देश में विकास का काम कम होगा और रूठ मूठ के काम मना करीब महापूर पशुमित्र की मौत हो गई ती इस मामले में परिजनों सइथ गिरामनों ने मिनी सच्चिवाल के बाहर धरना परदर्शन शुरू किया है परिजनों का कहना है कि पशुमित्र यूपेंद्र कश्चप घर में इकलोता कमाने वाला था वहीं उसकी शर्यंत पूर्वक हत्या कर दी गई लेकिन पुलिस अभी भी इसे हत्या नहीं मान रही ऐसे में मुक्यमंत्री के नाम जिला कल किया झाए और अमारे सबाते वैब वे बत्चारें उसकत घर्फदार करें तीन नहीं होका है . अभी तक कोई कारवाई नहीं हुए मडर हुआ ऐसा गड़ा काट दिया गया है गिरभदार भी नहीं हुआ कोई भाईया की मोत हुई यूपिंदर कश्चेव यहां पर आए हम बाइस मार्च को दियाल के दौर उसको बुलाए गया था कि भैस को प्रेशन करना है कि अमने उसको फॉन किया था दो बजे वह एक बज़ के पंदर मिन्ट पे हिया हमने फॉन किया था उसको जब सीन दियाल ने बुलाया था जो सीन दियाल के यहां पर कवाटर पर बैटा था कि मैं ममी ने पूछाता कि ठाए यूपे इंदर तो नो कि धेBen दियाल के कक वाटर पॉल्ट में बोला था खाना खाना नहीं आ रहा जब एक भूड कार दिया उसके बाद जरू साम को अमारफास काल कि कि इस ん्वेडुन उसने शुथ नहीं गला काि लेकिन वो जड़ लेगिन वो क्यो गला कार था उसके तो कुछ का रेन नहीं कुछ बुलाया गया था है इतना कुछ अपना करना कर नहीं कहा चकता का बुलाया था है? बवाने तो आप रोस्ंतर नहीं है अवा आप उसको शघया आपका दिन देमेल पे सके हम रफतार नहीं किया उन फ़्हं दोगो को मंदी पर डूटी तीज की और इस बहुन को बुलाया गया था इसको और उनको गिरफतर नहीं कर दी पुली सब तक तीन मैंने हो गए अलवर करशी उपज मंदी में गयों की भाव में बढ़ुत्री हुई है साती सरकार द्वारा समर्तन मूले पर खरीदे जारे गयों के भी अधिक दाम मिलने से किसान प्रसन है लेकिन व्यापारियों द्वारा तुरंत भुक्तान मिलने से समर्तन मूले पर उपज बेचने को लेकर किसानों का महो भंगो चुका है मंदी व्यापारी रामोतार गुपता ने बताय कि तीन माहा पहले गयों के भाव 2250 उपे प्रतिव किंटल थे जबकि सरकार की समर्तन मूले दर 2400 रुपे प्रतिव किंटल है गुपता कर्मसा शादी के सीजन में किसानों को तुरंत रकम की जर्वत होती है जबकि समर्तन मूले में कई दिनों बाद खाते में पैसा आता है और गौर्वर्मेंट रेट थी 2400 रुप है तो कास्टार तो जहां फाइदे दिखेगा हम माल ले जाएगा जब क्या है कि दस पंद दिन हो गया पंदवीज दिन हो गया चौबिस सो जब जाएगा जब बजार मंदी में माल मंदब के जब गयू ले जाते है कास्टार मूले में खरीजिक में कब से गिरावट आई किसमें दिनों गिरावट तो यह लगा रहा है जब से मंदी में हमारे 2300 से जीव दिने शुरू हुए है जब गॉर्मेंट ने जब बंद कर दिया हमां कि उवह वहां ब्याषादी है ब्याषादी है इसको बाद रेजिश्रेशन कराना पड़ता है उसके बाद टाइम बताते हैं कि इस तारी को माल लेकाना है जब माल कुलेगा हो वाली बात है जब भी हमर मंदी में इसको 270 बंद कर दिखेंगी है महीं पिछले चार दिनों से तो एक बुन पानी भी वाड में नहीं पहुंचा महीं पार्शा रविंदर जैन ने बताए कि वाड 36 में अभी तक एक भी टैंकर के सप्लाई नहीं की गई है हमारे यहां जो पानी है वो एक दिन छोड़के एक दिन सप्लाई का पानी आता है तो कल अमारी सप्लाई होनी थी जो इंद्रव बॉला नहीं दे दी उससे एक दिन पहले हमारा ओफ था और आज मुझकिल से फास मिनट पानी आया जिसके कारण अधिकतर लोग जो है वो सुबह मेरे पास टेलिपोन बजने लगे मैंने यह जोनों से बात करी उन्होंने यह पानी तो टेंकी में था जब मैं यहां आया तो मुझे यह पता पड़ा इन्हें तो बूस्टिंग की मोटर से लिए इन्हें पानी की सप्लाई यहां दी गई है क्योंकि जो पानी है वो इसकीम दो की तरफ मोड़ दिया है और हमारी छेतर के अंदर पानी के टेंकर आते हैं पानी का हमारे हाँ एक भी टेंकर नहीं आ रहा है और वहीं अलवर की वार चार इससी इसके तस बीके लोग सोंबा को मनोबा इस दे जल्दा कारले पहुंचे छेतर की महिलाओं का कहना था कि पिछले चार दिनो से बिलकुल पानी नहीं आ रहा है वहीं अधिकारियों के तो चबाब भी कुछ भी नहीं आता अधिकारी मंगा कर आप आप पानीमि प्राइबिट मंगा रहे हैं तो प्राइबे टैंकर मंगा बॉलोंके की आज के नकर होते हैं जो मांगते हो दे नहीं पड़ता हम बहुत परेशान हो लिए चार दिन होगे पानी एक बून नहीं आया हमारे अधिकारी हमको यू कहते हैं कि अभी बेज देता हूँ पार्षट डालेगा पार्षट कहता है अधिकारी डालेगा हम किसे कहने जाए हमको थंतुर जवाब दे जवाब भी नहीं देते है अलवर क जगदिश अलवक के मोती नगर में किराय पर रहता था महीं अरावली व्यार थाना पुलिस पोश्वाहटम के कारवाई करवा रही है एक सो आठ द्वारा बोड़ी यहां लाई गई इसके परिजन साथ में इनका पोश्वाहटम करवा रहे हैं जैसी रिपोर्ट देंगे वैसी करवा रहे हैं परिजन तो यह बता रहे हैं कि नल्पिटिंग का काम करता है अलवर जिले के रहनी थाना अंतरगत बलातकार के मामले में एफाल लगाने की एवज में 45,000 रुपे एटने का मामला सामने आया है पीडित ने बताई कि उसके परिवार के एक व्यक्ति के खिलाब महिला दोरा बलातकार का मामला दर्ज कराया गया था इसमें एफाल लगाने के नाम पर युएक से करीब 45,000 रुपे वसूल लिये गए फरजी पुलिस कर्मी बनकर दो शातिरों ने ये रकम एट ली जब उनकी असलियत पता लगी तो पीडित ने रहनी थाने में मामला दर्ज कराया है मैं इंकराम प्रिजापत, पुत्रश्री विश्राम प्रिजापत, मेरे चाचा राम केश प्रिजापत, पुत्रश्री कजोर प्रिजापत, निवासी बुड़ा का रहने वाला है इसके खिलाब हमारे परिवार की एक महिला जिसने बलातकार का मुकदमा दर्ज करवाया है जिसके बाद दो-चार दिन बाद हमारे घर महिज मेर उड़ा आया और बोला तुमारे इस केस में मैं एफ़ार लगवा दूना मुझे 10,000 रुपे दे दो हमें डरा दमगा कर 10,000 रुपे ले गया और बोला कि मेरी पुलिस से अच्छी जान पैचाने इसे वज में हमने इसे 10,000 रुपे दे दिया और बोला कि मैंने पहले भी कई लोगों को काम करवा चुका हूँ उसके बाद हमें ये तैसी तोड़ा भीम के गाउं खेडी मेरे ला लेके गया वहाँ पे हमसे इन्होंने कैला समीना पुत्र मंधूरी मीना ने हमसे 10,000 रुपे की मांग की इसे वज में हमने मना कर दिया तो हमें फर्जी पुलिस वाले बनकर जरा धंका कर हमसे इन्होंने 33,000 रुपे फोन पे डलवा लिए कई अलग अलग फोन पे नंबर उपे डलवाएं जिनके पास हमारे नाम हमारे पास उनके नाम और पूरा इस्टेटमेंट है बैंक का और उन लोगों के हमारे पास फोन में रिकोडिंग भी है इन लोगों की पुलिस से कोई जान बैचान नहीं है इनका एक गिरो है और ये ठगी का मामला करते हैं इन गिरों में तीन चार लोग सामिल है जो की दिनेज मीना पुत्रशरी सोन्या राम मीना बोड़ा एक है राम परताब मीना निवासी राम सिंकुरा रेणी मैश महर के इस गिरों में कैई लोग सामिल है और इस महिला से जोटा मुकद मदर्ज करवाते हैं और पैसा एड़ने का काम करते हैं वहीस मेर ने हम इस महिला से मिलवाया और इस महिला ने हमसे 20 लाक रुपय की मांग की इस केस में जो हमारे पास हमने इसकी वीडियो रिकोर्डिंग कर रखी है इन लोगों की पुलिस में कोई जान पैचान नहीं है ये लोग पुलिस के नाम से ठगी करते हैं और पूरू में इन लोगों ने काफी लोगों के साथ ठगी की है इस मामले में हम पुलिस के उच्छ अधिकारियों से मिले उनके निर्देश पर ही हमारी F.I.R. दर्ज हुई है J.W.E. Advance का रिजल्ट रहिवा को जारी हुआ इससे पहले J.W.E. Men's में भी बाउन विद्ध्यार्टियों का चैन हुआ था उदर अकेडमिक हेड अमित नरोडिया ने प्रेश वारता में बताए कि इंस्टिूट के अंशुल चोदरी ने 887 वी रैंक और आईश अगरवाल ने 2175 वी रैंक हासिल की है इसी तरह दिव्यांशु जसावतने केटेगरी रैंक 484 और यश खाड़िया ने रैंक 1110 हासिल कर अपने IIT जाने का सपना पूरा किया है सातिक इंसुक जैन, आयश अगरवाल, दिया बंसल, दिव्यानी मीना, सीमा मीना, रहुल मीना, इशान बडेरिया और आशुतो सोगन ने JW Advance क्वालिफाई किया है जैई Advance का हमारा रिजल्ट आये है तो अकाश अलुवर से हमारे First Foundation badge का जो रिजल्ट है उसमें से 13 बच्चे ऐसे हैं जो जैई Advance के लिए क्वालिफाई किये गए जिसमें जो हमारा टॉप स्टूडेंट है अंशुल सोदली उसकी रैंक 887 है देन आयोश अगरवाल उसकी रैंक 2175 रैंक है इसके अलाव बाकी टोटल पिलाके 53 बच्चे हमारे जैई मेंस क्वालिफाई गिये थे करता रखने के साथ ही सिख्षकों से अपने डाउट्स किलियर करते रहें अंशुल ने जे डवली मेंस अप्रेल में निन्याड में दश्मरों 988 परसेंटाइल लाकर अलवर जिले के त्यास की सर्शेष्ट ओल इंडिया रैंक 274 हासिल की थी हमें इस दोरान ब्रांच हेड अमित गुपता, नितिन विजय, सोरव सोनी, अंशुमन और अमित नायकादी मोजूद रहें गोतलबै की टोप 100 में आकास इंस्टिटूट के 6 स्टूनेट ने ओल इंडिया रैंक में अपनी जगे बनाई है इनमें रिशी शेकर शुकलानी 25 वी किष्णा साइंस शिशेडनी सरसड अभिशेक जरनी 78 आरजीक अगरवालनी तिरान में जैपुर ब्रांच से उजवल सिंगनी पिचान में और रचित अगरवालनी 98 अरजित की है समाचर में वक्तों चलेक छूट से ब्रेक का बने रही एटियल टीवी के साथ अलवर शहर में आदित्ये ग्रूप ऑफ एजुकेशन शिक्षा के क्षेत्र में अपनी श्रेष्टता का परचम लहरा रहा है बोर्ड परीक्षा में शत प्रतिशत परिणाम दे रहा है विद्यार्थी गारगी सेनी, चंदन शर्मा, शिवानी गुजर ने बोर्ड परीक्षा में 96 प्रतिशत अंक प्राप्त कर अलवर शहर का सर्वश्रेष्ठ परिणाम दिया है हमारे यहां अंग्रेजी वे हिंदी माध्यम में साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स के अनुभवी अध्यापक एवं अध्यापिकाओं द्वारा शिक्षन की उत्तम व्यवस्था है विद्याले के द्वारा विद्यार्थियों को सो संस्कारित शिक्षा प्रदान की जा रही है समय समय पर प्रश्चासन ने भी विद्याले को सम्मानित किया है विद्याले में सांस्कृतिक कारेक्रम वेखेल प्रतियोगिताओं का आयोजन भी किया जाता है विज्ञान एवं प्रध्योगी की विभाग द्वारा आयोजित प्रतियोगिता में छात्रा गार्गी सेनी वेपलक सेनी ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है हाल ही में विद्यार्थी भूपेंदर सिंग मांडिया का आरेस में चैन हुआ है हमारे यहाँ पर कमजोर विद्यार्थियों की अलग से कक्षाइन लगा कर उनकी पढ़ाई से संबंदित कमजोरी को दूर किया जाता है प्राब्लम सॉल्विंग काउंटर के माध्यम से विद्यार्थियों की समस्याओं का समाधान प्रशिक्षित अध्यापकों द्वारा किया जाता है दोर-टो-डोर वहन सुविधा और अफ़र्डेवल फीज, CCTV कैमरे वे कमजोर विद्यार्थियों के साप्ताहिक टेस्ट की सुविधा उपलब्ध है प्रतिमहा अभिभावक संगोष्टी और स्कूल प्लस कोचिंग की उत्तम व्यवस्था है हमारे शिक्षा जनस्थान ओम आदित्य पब्लिक सीनियर सेकंडरी स्कूल देहली एकेडमी सीनियर सेकंडरी स्कूल एवं आदित्य एकेडमी में शिक्षन की उत्तम व्यवस्था है अभी भावकों से निवेधन है कि उतक्रिष्ट परीक्षा परिणाम प्राप करने के लिए एक बार विद्याले की जानकारी लेकर अपने बच्चों को उत्तम शिक्षा दिलवाएं आदित्य की परमपरा सेवा संस्कार वैस समर्पर्ण इतनी कड़ी महनत क्यों पापा बेटा इतनी महनत इसे लिए ताकि सबको खाना मिल सके किसी पे कोई मुसीबत ना है पर अगर आप पे मुसीबत आ गई तो क्षेमा सुकृति फसल बीमा कॉल करे और कराए सौ से भी जादा फसलों की बीमा चार सो 99 रुपे प्रती एकर में को भी आज ही चुट्टी लेनी थी तो तू किचिन देख डिलिवरीज मैं कर दूँ पीरियंस में भूल गई हाँ समझ दो पीरियंस भूली गई हीरे सोने चांदी के जेवरातों के विक्रेता दुर्गापरसाद सुनेलदत ज्वेलर्स बजाजा बाजार अलवर करदे कर दो प्राइब के जोड़ा अलवर बाजनाज समया टालवरा अलवब कर दो दो तू अ, का अ, जारा अलवरा ह श्याए भूल बाजकर बाज़ार इजा हीरे सोने चांदी के जेवरातों के विक्रेता दुर्गा प्रसाद सुनिलदत ज्वेलर्स बजाजा बाजार अलवर फोर नमबर 0144-233-8653 and 233-8663 फरनीचर का 32 साल पुराना जाना माना नाम राहुल डेकूर यहां आपकी लाडली बिटिया के लिए अत्वा अपने घर के लिए सभी प्रकार का सागवान का फरनीचर उपलब्ध है डबल बेड, ड्रेसिंग टेबल, सोफा सेट, सागवान एवं कपड़े वाले तथा सेंटर टेबल, भट्टी कलर, स्टील अलमारी, ब्रांडेड, एम सोफ्टी, फोम के गद्दे आपकी नाप तोल से बनाय जाते हैं सभी सावान एक ही छत के नीचे उपलब्ध हमारा पता है अलवर बोर्ड जैस्मन तिराये से पहले कटी घाटी अलवर कॉन्टेक्ट नमबर 9414019769 and 9414019768 ATL त्वारा गर्मी के मौसम में वर्न्य जीवों के लिए जारी मोहिम के तहट काफी वर्षों से पानी और चारा बाला किला जंगल में भीज़ा जा रहा है मकसद यह है कि बेजुमान जानवरों को इस तेज गर्मी में पानी और चारी के लिए भटकना ना पड़े ATL की इस मुहिम में आप लोग भी हमारे साथ सहयोग कर मूख प्राणियों की सेवा के जरिये पुढ़ने लाब उठाए संपर्क करें मुकेश गुपता निदेशक ATL मुबाइल नंबर 9414019207 इतनी कड़ी मेहनत क्यों पापा? बेटा इतनी मेहनत इसलिए ताकि सबको खाना मिल सके किसी पे कोई मुसीबत ना है किसी पे मुसीबत ना है? इसलिए आप हो पापा पर अगर आप पे मुसीबत आ गई तो देक के बात पुने आपका स्वागत है सारजनिक सेवाओं इम एसेड अटेक के पिडितों के लिए विदिक जावकता शिवरा जित किया गया जिला विदिक सेवा प्रादिकन के सचिव इम ADJ भारत भूशन शर्मा के निर्देश पर सोंबा को सामध चिकेसाल में यह कैम्प लगा पीलवी मुस्तफा खान ने बताई कि सारजनिक उपयोगिता सेवाओं से संब्धित प्रकणों के निप्तारे के लिए स्थाई लोक अदालत की स्थापना की गई है उन्होंने एसिड अटेक के पीडितों के लिए विदिक सेवा योजना साई थे कई प्रावधानों की भी जान करी दी इसके लावा राज के चिकेसाल में भरती कठुमर निवासी एसिड अटेक पीडिता एवं उसके परिजनों से मिलकर कांसलिंग की गई उन्होंने पीडित प्रतिकर के लिए आवशक दस्तावेज की पूर्थी कराए गई इस हवसाप पर नर्सिंग अधिकारी सुमन देवी एयोम अन्य नर्सिंग स्टाफ आदी की मोजोदगी रही अलबर शेहर कोतवाली थाना पुलिस ने लूट और मारपीड के मामले में एक आरूपी को गरफतार किया है A.S.I. कनिया लाल ने बताए कि गतेजिन नवापुला मोला निवासे मुकेश ने मामला दस्क करवाया था उसके पर्चोनी की दुकान पर उधार की रकम चुकाने को लेकर इस्ताने युवक प्रविन गुर्जर ने हमला कर दिया था वहीं युवक द्वारा अपने सात्यों के साथ मिलकर गल्ले से 6,000 रुपे भी निकाल लिये थे पुलिस ने पूर में आरुपी प्रविन को गिरफतार कर लिया था वहीं इसी मामले में अब पुलिस ने लादिया निवसे शिवा को रावन देरा से गिरफतार कर नयाल में पेश किया है आरुपी शिवा कटान को पुलिस निवसे लादिया नवला खाना को गिरफतार किया गया है जिसे मानने में आयले पेश किया जारा है क्या माम रखनी विलाका आजा मैं महल लग नवापिरा मुकेश जुटा की जुकाम पर गत्र अगात्री को परीज मगवजे क्यार बढ़मासा जवारा मारपी के जुटा की जुटिंगे इसकर ठाना अजपत प्रप्राद अपक्राइपार्व में चुट्री को प्रखनी पर पर ह मुवासी पूराने कुंसर्पीस को शावना असो पता कि अग्वा को लख्टार किया जा चुका था जो नियाई का हुरुत थाने चलगा प्रचन अन्या मुल्जिमां की तलास जारी है। को लेकर प्रतेक जिले में संपर किया जा रहा है। कि अग्वा किया था किया था किया तो हमारी बात मान ले नहीं तो हम सरकार से टक्राव की श्तिति पर बीच में चुनाओ आगया था। उसके बाद अब हुने हम उसकी त्यारी कर रहे हैं। कल हमारी कोट खासी में भी एक मिटिंग थी। कल बर्खेडा में भी एक वैठक थी। कल हमारी सताना में भी एक मिटिंग थी। और। जल्दी हम हम प्रदेस में ही सभी जिलों के मुख्यालों पर कारिक्रम चालू कर रहे हैं। राजस्तान सरकार से हम हमारी क्वाव का आबाधी के जन्गणदना के आदार पर हम हमारा अर्यक्षनолेcus साके, मोरिय, काची, आदी भिन भिन नामों से जाने जाने वाली जाती जो हैं, उनको हमें एक समू मानते हैं, और ये समू लगबक 12% राजस्तान के निवास करता है, बेश तारीक के बाद पूरे प्रदेश के एक सिग्र बैठक कर रहे हैं, और इस आंदोलन को पुने संचानित कर जल्दी ही हम सरकार से वारता करेंगे, और प्रतेएक जिले और टैसले एक्वाटर पर हम सरकार को पूने गयापन देंगे, ये चाहते हैं कि अन्य जातियों को जिस तरह से राश्तान सरकार ने अरक्षर दिया है, उस तरह हमारी जाती को भी उसकी गन्ना के अनुपार्थ अलवर में सोंबा को शहिदी पर्व मनाया गया, इस मोके पर अपना घर शालिमार सिर्थ गेट नंबर दो पर मीठे पानी की छबी लगाएगे, गुर्द्वारा शिरी गुरु नानक दरबार की मीडिया प्रभारी रजनीश मांगा ने बताय कि गुरु अर्जुन देव के शहिदी पर्व पर लगी छबिल में हजारो रागिरों ने मीठे पानी का सेवन किया, उदर गरंती अनोक सिंग ने बताय कि गुरु अर्जुन देव ने हजारो कर्ष्ट सहे, लेकिन प्रभु का आसरा नहीं छोड़ा, महीं सवस्वपा प्रदान किष्ण मुरारी छाबड अन्तन साहिब सिर्य गुरु अर्जन साम महराज देशेदे कुरु प्रदाय हुया, सुरे विपियां दे जद्धे वन लोग से रिस्पूंसर दपाट वया, उपरांत शबील दी सिवा चल रही है, जो हर साल इसे तरह गेटन बर्दू अपनागर शाली मार विके हर साली चल है, मेरे विपियों के जद्धे ने गुर्द्वारे में शुक्मानी साब का पाट किया, उपरां नो वज़े से लेकर शर्वत का आप, वारे पांचवे पात्षा गुरु अर्जन देर जी को फिर्मी जाहिए, उनको गरम तवे पे मिठाया गया, उनको पानी में वाला गया उनकी उपर गरम ने डाली गई, और आज के दिन हमारे वाचे पात्षा शहीद हो गए, उनको शहीद का दिन है आज, इसलिए हम यहां कारी की शर्वत का छबील लगा रखी है, और सारे सेमादार शाली मार कुर्दवारा के लगे गुए, तेरा पाना मीठा लागे, मीठा, आज मीठे, मीठे शर्वत दी, लस्पी दी, ऐ शिकन्जी दी, ऐ प्रविला लगे हुई हैं, यह प्यववववे लगे हुई हैं, यह सारी किसके द्वहारा किसकी याद में, गुरू अरजन देव जी की याद में, जिन्होंने महा तुपाए, महा सताया गया, मुगलों के उदर अशोका टोकीज के पास मालकेडा गेट गुर्जवारे में गुरु अर्जुन देव का शहीद दिवस्संपन हुआ इस दोरान गुर्जवारे में सरसंग के साती मीठे पानी की छबी लगाए गई वानूग अर्जुन देव जी ने शहीदी पुरब देवारे में जानकारी जारी है गुर्जवारा मालाधिडा गेटा गेलां ग्राजारे मालाधिड़ा गिंुर्जवारे में गीठी पास में बहुत वड़ा जोगदान है उना ने हमेशा सिख तरम्दे पर चार गेली बहुत जादा योगदान किते बट जिस जोने उन अपने समय दे जदो उना का राज सीगा तो एक राजा जहां ही जो सी जो उने के बहुत जादा लिक्रत करदा सी और इनी जादा नफ़त करना सी कि उसे आज दे दिन गुरु अरजन देव जी नो तसी हे दे के शहीद कर दिता कश्ती तभी के बखा दिता गया अत्रशन की हेत ओना दे उपर खाई गई इस तरह ओना नू ससी हे दे के शहीद किता जी है अलवर शहर में वहन चोर्यों की तादा लगातार बढ़ती जा रही है। शातिर आई दिन किसे ना किसी जगे से बाइक पार कर लेते हैं। इसे कड़ी में स्किम एक इसी निजी उस्पिटल के समिफ शातिरों ने मोटर साइकल चुरा ली। इसे लेकर परिवादी साजिद ने शहर को उत्वाली में शिकात पेश की है। इसका CCTV फूटेज भी सामने आया है। गोतलबे की शहर में पहले भी कई वहन चोरिया हो चुकी है। राजिस्थान सिक्षक संग सियाराम की प्रदेश महासमिती का प्रांतिय अदिविशन सोंबा को संपन हुआ। कमपनी बाग के सामने सिन मंगल पढ़ने मेरी जों में आजिस सम्मेलन में प्रदेश बरसे आए करीब 650 सिक्षकों ने भाग लिया। प्रदेश अदिक्ष विरेंद शर्मा ने बताय कि ओल्ड पेंचन स्कीम को अनिवारे रूप से लागू करने की मांग उठ रही है। साथी अभी तक ट्रांसफर पोलिसी को लागू नहीं किया गया है। उन्होंने लेवल वन और लेवल टू के ट्रांसफर करने इन सिक्षकों के प्रमोशन के जाने पर भी जोड दिया। आज इस महासमीति अधिवेशन में पहुंचे हैं। जो पुरानी पेंशन योजना है उसको अनिवारी रूप से एविलंब लागू किया जाए। ट्रांसफर पॉलिसी की सरकार बात करती आ रही है लेगिन अभी तक ट्रांसफर पॉलिसी जारी नहीं की गई है। तो वो शिग्राती शिग्रत जारी हो। अध्यापक लेवल वन और लेवल टू के ट्रांसफर पिछले कई वर्षिन से नहीं हुए हैं। उनके सरकार ट्रांसफर करके उनको रहत प्रदान करे। इसके अलवा टीचर्स के थर्ड ग्रेट टीचर्स से लेकर के प्रिंसिपल डियो तक जितने भी केडर्स हैं सभी के प्रमोशन्स पिछले का लंबे समय से रुके हुए। तो हमारी सरकार से इस प्रांतिय महासमिती अधिवेशन के माध्यम से यह भी मांग है। जितनी भी शिक्षकों की डीपीसी बकाया चल रही है वो शिग्राति शिग्रे पदोनति उन्टी करने कि हम संग्ठन के माध्यम से करते हैं। दोसा में संपन राज्य यूत मैला मुक्य बाजी प्रतोगिता मी अलवर्की दिशा गोडने सुरण और चारू यादोंने कांसे पदक जीता है। इसी तरहे जूनियर बालिका मुक्के बाजी में रिशीका गुपतायम पलक यादों ने भी कहां से पदक प्राप्ट किये हैं। को विभिन कारिकरम में शरीक हुए यहां उन्होंने ब्रामन समाज धर्मशाला का उद्गाटन किया साती गोशाला की विवस्थाइं देखी। भारतिये जनता पार्टी हमेशा सहीदों, सेनकों और देश की सेवा में प्राण मुशावर करने वाले अर्थ सेनक वलों के लोगों के साथ हमेशा खड़ी रही है उनके मान सम्मान के लिए जो सरकार को उचित कदम उठाने होंगे उनको सब को उठाने का। अलवर के वाड 22 से स्थित भावानी सिंग की गली में लंबे समय से पेजल की सप्लाई नहीं हो रही है यहां ट्यूबल बारबा खराब हो जाने के कारण वहाँ पानी नहीं पहुंच रहा। उदर इसे लेकर खबर प्रसारित होने के बाद जल्दा विवाग के अधिकारी संजय सिंग और संबनित अभियंता मोके पर पाहुंचे। आशिश गुपता और उपकरन अधिकारी अलवर प्रतीक चंद शेकर जुए करने भी आधिशाशी अभियंता को मोके पर नेक्शन करने के लिए कहा था। अलवर से भासपा संसत भूपेंद यादो को मंत्री मंडल में शामिल करने पर माला खड़ा के भासपायू ने खुशी जताई। पार्टी से जुड़े मुकेश कुमाश शर्मा ने बताये के समोके पर मिठाई बाते गई। वीरेंद सिंग एतेंद परदान और एड़ोकेट जीतेंद साइथ अन लोग मोजूद रहे। साथी कोंग्रिस से भासपा में शामिल हो चोके प्रदान वीर्वती और दोलत राम के अलावा पार्टी कारकरता शुचन शर्मा और बनवाई लाल गुर्जर आदिनी में मिठाई का वित्रण किया। उदर दिल्ली में नैंद मोदी के प्रदामंतरी पत के शपत ग्रण समारों में बांसूर एमले देवी सिंग शेखावत भी शामिल हुए। मही भासपा के जिलाव पाद्रक्ष डोक्टर शर्षेकांद बोरा के नेत्वत में बांसूर कस्वी के नायंट्पूर रोड पर मिठाई अबाटे गई। यहां भासपा कारल्मिक कारकरताओं ने आतिश वाज़ विकी। इसावसपल पूर मंडल अद्रक्ष रामन दिक्षित रंजन महीश कटारिया मंडल के मामत्य योगिस सोनी विजे कुमावत सतिश चोधि और संदिप शेखावत आदी मोजूद रहे है। नरेद्र मोधी जी, तीसरी बार तोड़ आन्मंत्री की सबत ले रहे हैं सवा साथ वजे। यह तीस साल का गटपंदन हमारा एंडिय का, सबसे लंबा गटपंदन है यह ती सईत जो चल रहा है एंडिय का भारत में वो सिर्फ एंडिय ही है। बागी आन्मंत्री के साथ ही सरकारें बनाई और इस बार जो इच्छा थी बारती जनता पार्टी की कुछ करने की, इसलिए वो 400 पार का नारा था, परंतु जैसी जनता की इच्छा होती है। उसके अनुसार क्योंकि प्रजात्त्र में धनता ही सबसे बड़ी मत डाता है। उसका भैसला सरुमान होता है। उधर बांसूर विदायक देवी सिंग शेकावद जहां शपत ग्रण में शामिल हुए, मोई मोधी कैबिनेट में मंतरी बनने पर भूपेंद यादो गजिन सिंग शेकावद, अजुन राम बेगवार और भागिरत चोदरी से मिलकर बदाई दी। मालाखिड उफखन और ग्रामन विदान सबाद छेत में शराब की बिकरी के लिए जगे जगे कंटेनर लगा कर अवेव विकरे को प्रोथसाम दिया जा रहा है। मेगा आईवे पर बंदिपुरा, मववा और कलसाडा की शराब दुकान पर लाइसेंस होल्डर का नाम नहीं लिखा गया है। इसके लाबा गोदाम पर भी अवेजू से शराब की बिकरी के अरोप है। इसके लाबा कलसाडा में शराब का ठेका मेगा आईवे से निर्दारित 220 मीटर के बजाय करीब 1500 मीटर दूरी परी है। उदर ग्राम कल्यानपूर, बिचपूरी, जाटोली और रूपबास में कोई शराब का ठेका सुईकत नहीं है। लेकिन कंटेनर रग दिया गया है। इसके खिलाब सरपंज कुंती देवी के नेत्वत में HDM माला केड़ा को ग्यापन दिया गया। साथे अन्य लोग भी कारवाई की मांग उठा रहे हैं। उदर आपकारी अधिकारी अर्चना शर्मा के अनुसार कि इसी ग्राम पंचात मुख्याल पर शराब का ठेका सुईकत नहीं होने पर उसी दूसी पंचा से जोड दिया गया होगा। उन्होंने माना कि आईवेश से 220 मीटा दूरी दुकान का कंटेनर लगाया जा सकता है और इसके पालना नहीं होने की स्थेति में चांच कराई जाएगी। समाचार में फिर से रुकेंगे छोड से अलप विराम के लिए आप बने रही एटियल टीवी के साथ। अलवर शहर में आदित्ये ग्रूप ओफ एजुकेशन शिक्षा के क्षेत्र में अपनी श्रेष्टता का परचम लहरा रहा है। बोर्ड परीक्षा में शत प्रतिशत परिणाम दे रहा है। विद्यार्थी गारगी सेनी, चंदन शर्मा, शिवानी गुजर ने बोर्ड परीक्षा में 96 प्रतिशत अंक प्रापकर अलवर शहर का सर्वश्रेष्ठ परिणाम दिया है। हमारे यहां अंग्रेजी वे हिंदी माध्यम में साइंस, कॉमर्स और आर्ट्स के अनुभवी अध्यापक एवं अध्यापिकाउं द्वारा शिक्षन की उत्तम व्यवस्था है। विद्याले के द्वारा विद्यार्थियों को सो संसकारित शिक्षा प्रदान की जा रही है। हमारे यहां पर कमजोर विद्यार्थियों की अलग से कक्षाइन लगा कर उनकी पढ़ाई से संबंदित कमजोरी को दूर किया जाता है। प्राब्लम सॉल्विंग काउंटर के माध्यम से विद्यार्थियों की समस्याओं का समाधान प्रशिक्षित अध्यापकों द्वारा किया जाता है। दोर टू दोर वहन सुविधा और अफोर्डेबल फीज, सीसी टीवी कैमरे वे कमजोर विद्यार्थियों के साप्ताहिक टेस्ट की सुविधा उपलब्ध है। प्रतिमहा अभिभावक संगोष्टी और स्कूल प्लस कोचिंग की उत्तम व्यवस्था है। हमारे शिक्षा जनस्थान – ओम आदित्या पबलिक सीनियर सेकंडरि स्कूल, दहली एकेडमी सीनियर सेकंडरि स्कूल एवं आदित्या एकेडमी में शिक्षन की उत्तम व्यवस्था हैं। अभी भावकों से निवेदन है कि उतक्रिष्ट परीक्षा परिणाम प्राप करने के लिए एक बार विद्याले की जानकारी लेकर अपने बच्चों को उत्तम शिक्षा दिलवाएं आदित्य की परमपरा सेवा संस्कार वैस समरपर्ण इतनी कड़ी मेहनत क्यों पापा? बेटा इतनी मेहनत इसलिए ताकि सबको खाना मिल सके लिए किसी पे कोई मुसीबत ना है पर अगर आप पे मुसीबत आ गई तो क्षेमा सुक्रिती फसल बीमा कॉल करे और कराए सौ से भी जादा फसलों की बीमा चार सो निन्यानवे रुपे प्रती एकर में आज तो लेट नाइट पक्की चार और ओर ओर्डर्स ओ नू दिलिवरी वाले को भी आज ही चुट्टी लेनी थी तो तु किचिन देख डिलिवरीज मैं कर दू पीरियंस मैं भूल गई हाँ समझ दो पीरियंस भूली गई क्यूकि स्टेफी सेक्योर एक्सल की लीक लॉक टेक्नोलोजी दे 12 घंटों तक प्रटेक्शन स्टेफी सेक्योर एक्सल दिर तुम्हारे साथ चलेगा हीरे सोने चांदी के जेवरातों के विक्रेता दुर्गा प्रसाद सुनिलदत ज्वेलर्स बजाजा बाजार अलवर फोर नमबर 0144-233-8653 and 233-8663 फरनीचर का 32 साल पुराना जाना माना नाम राहुल डेकोर यहां आपकी लाडली बिटिया के लिए अथवा अपने घर के लिए सभी प्रकार का सागवान का फरनीचर उपलब्ध है डबल बेड, ड्रेसिंग टेबल, सोफा सेट, सागवान एवं कपड़े वाले तथा सेंटर टेबल, भट्टी कलर, स्टील अलमारी, ब्रांडेड, एम सोफ्टी, फोम के गद्दे आपकी नाप तोल से बनाए जाते हैं सभी सावान एक ही छत के नीचे उपलब्ध हमारा पता है अलवर बोर्ड जैस्मन्तिराय से पहले कटी घाटी अलवर कॉन्टेक्ट नमबर 9414019769 और 9414019768 ATL त्वारा गर्मी के मौसम में वर्ने जीवों के लिए जारी मोहिम के तहट काफी वर्षों से पानी और चारा बाला किला जंगल में भीजा जा रहा है मकसद यह है कि बेजुमान जानवरों को इस तेज गर्मी में पानी और चारी के लिए भटकना ना पड़े ATL की इस मुहिम में आप लोग भी हमारे साथ सहयोग कर मूख प्राणियों की सेवा के जरिये पुढ़ने लाब उठाए संपर्क करें मुकेश गुप्ता निदेशा KTL मुबाइल नंबर 9414019207 इतनी कड़ी मेहनत क्यों पापा? बेटा इतनी मेहनत इसलिए ताकि सब को खाना मिल सके किसी पे कोई मुसीबत ना आए किसी पे मुसीबत ना आए? इसलिए आप हो पापा पर अगर आप पे मुसीबत आ गई तो अब पाए फसल बीमा केवल तीन आसान स्टेप्स बे क्षेमा सुकृति फसल बीमा कॉल करें और कराए सौ से भी जादा फसलों की बीमा 499 रुबे प्रतियेकर में ब्रेक के बाद पुन्हें आपका स्वागत है अकवपूर ग्राम पंचात में सरपंच सुनीता पटल की अद्रक्स्ता में पंचात भौन पर ग्राम सभा का आईजन किया गया मुक्ह सचिवम ग्राम विकास अधिकारी ने यहां मोजुद लोगों को पोदे लगाने के लिए भी जाग रुक किया राजिस्तान में सगर्ण व्रक्षा रूपन अभियान का शुवारम किया गया है इसे लेकर वी ग्राम सभा में धाई हजार पोदे लगाने का प्रस्ता उल्ली आ गया इस राम सर्वा का रिशय से जवन जम्ता है सटकार की परश्ते विस्ते जभागरी लगा है सगर्ख सरॉपहर ऑफने वारण वारण पर्षाव का सीजन है इस में ज़्यादा प्रश्ताव ग'ा ONE ज़न फेसी जगेसी इंपने परेशात गाने सब्चारा지만 अक्वापूर ग्राम पंचात में नेंदर मोदी के प्रदामंत्री पत की शपत लेने के बाद भासपा कारकरताओं में उससा नजर आया युआउनी अक्वापूर के मुक्य मार्केट चोपाड मंदिर पर आतिश भाजी की और नेंदर मोदी जिन्दाबाद के नरे लगाए इस मोगे पर काली चर्ण गुपता, विजेंद शर्मा, सचिन गुपता, लोके शादव, राउन शर्मा, तनू शर्मा, सइथ अनेक लोग उपस्तेत रहे इस में बढ़ा ही एक जोर सोसे, मतलब उससाँ और खुशी मिल डेखने को मिल रहे हैं जैसे दीवारी मनाते हैं उस परकार के हमने खुशी मनाई है और साथ ही हमारे जो यूआउं में इजादा करके जो यूआउं में पहारी तकड़ा जो जो जोस है और हम को लग रहा है कि हमारे आने वारे समय में हमारे मोधी जी हमारे लिए बहुत अक्छे काम करेंगे बड़े गरब की बात है आड आज हम प्रदान-मंत्री श्री-नरेंद्र मोधी जी Cut ऐ है यह हमारे देश पूरे देश्वास से लिए बड़े गरब की बात है और एक इमानदार धान-मंत्री जो पुने तिवारे बने हैं हमारे हम बड़े गरब अफूर्ब कर रहे ? यह कुण्य वृषण होगी कुणने-अपमध्र समय पर परुवाब को परिवायर शिव लागाया गया इसमें लाभार्ती रेश्टेशन करवाने पहुंचे हाकवपूर छेट के आसपास के लाभार्तियों को आसा सयोगनी द्वारा शूर मिलाया गया हाला कि गर्मी के चलते लाभार्ती कम संख्या में नजर आए दस्तारीख के मैंने की चलते हैं अधर अलिस जर समस्तान थेंजियों यह महिला नस्बंदी परिवार नियो जिनकगा केम पर यहार महिले की दस्तारीख को लगता है इसे हम जो भी सेवा दे सकते हूं हमारी तरफ से देते हैं सरजन हमारा होता है सरटीन वे वस्तामाई होती है तो अभी फिलाल पांच के सोगर रिष्टिशन हो चुका है तो किते लबात या है अभी इस टाहिम कर्मी की वज़े से मुस्किन से आठ दस हो पाई है बर्दोमेयो कस्मे के गुर्दवारे में गुरू अरजुन देव के शहिदी दिवस्पा मीठी शर्बत की छबी लगाई गई यहां मोजुद हरमेश सिंग ने बताए कि सेके समासद्वारा प्रसाद वितन भी किया गया उन्होंने बताए कि आजी के दिन गुरू अरजुन देव शहिद हुए थे उनकी याद में मीटे पानी की छबील लगाई जाती है कस्मा ब्रोदा में हर वर्स की बाती इस वर्स में बड़े नोगावों में दिल्ली रोड से सैनी समाज मंदिर में शिरी शिव महापुरान कथा की जा रही है मंदिर परिशाय से देवी देवताओं की पूजार सेना कर कल शियात्रा का शोबाराम किया गया में इसके बाद शिरी धाम वर्णदावन से आई केशोरी प्रिया ने कथा सुनाई इसका समापर 19 जून को होगा और प्रसाद विटन भी किया जाएगा आज यहां पर नोगावों में शिरी महापुरान का आज सुबारब हो चुका है आज महादिवे कलश यात्रा 200 कलशों से भी उपर 1000 कलशों तक यहां पर बड़ी अच्छी कलश यात्रा निकाली गई है जिसमें सैनी समाज मंदिर सभी का बड़ा सयोग रहा है और यह कथा महाशिर पुरान की कथा सभी के एक अल्यान करने वाली सभी के जीवन को उतारने वाली सभी को तारने वाली पुन्य देने वाली यह कथा है और इस कथा का सुबारब आज 10 जून से लेकर की 18 जून तक हिया गया है और सभी का बड़ा इसने और प्रेम के साथ भी सारे भक्तों का बहुत जादा सम्मिलत रहा है आपर बड़ा सुन्दर महावलत खेरतल के रेलवे फाटक संक्या त्रानमे के समिव रहिवाश शाम अजमेर से दिली जाराई शताबजी ट्रेन की चपेट में एक व्रद आ गया इसके चलते 60 वर्षे इस व्यक्ति की मौत हो गई वही ट्रेन 10 मिनट तक रेलवे लाइन पर खड़ी रही मरतकी पैचान मूसा किड़ा निवासी बाबू सिंग के रूप में हुई है सोमवा को पोश्माटम करवाकर शोपर जोन कोस्सों अपति आ गया 13 इस्तित गाडिया लोहर बस्ती में जन्द जागरती संस्थान ने माराना परताप की जैनती दुमदाम के साथ मनाई इस वस्तित पर माराना परताप की तस्वेपर मालापन किया गया महीं संसान के संरक्षक बाल किशन आरे अद्रक्ष किशन लाल यादो, सचिव रादेशाम धानका, सुभाश कामरेर जस्वंत यादो, लाल बादूर यादो और कोली लोहार आदी ने विचार रहे वक्तावने उनकी देशबक्ति चे प्रणा लेकर अपने जीवन में उतारने का प्रण लिया तीजारा में श्री मोनी बाबा गोशाला सूरज मुखे की कारकाने की बैठक अद्रक्ष तेजपाल नागर के अद्रक्सता में आई जी थुई इस दोरान पिछली महा का आईवय का लेका जोका रखा गया साती गोवन्षो का स्वास परिक्षन विशेशग से करवाने करणे ने लिया गया वहीं गोशाला के विकाज और समवर्धन पर विशेश चर्चा की गई इस अवसा पर अद्रक्ष तेजपाल नागर उपाद्रक्ष बनी सिंग गुर्जर सचिव देशपाल यादव सुरेश चंद्र तुल्सिराम यादव पाशर विरेंदर सैनी यश्पाल आचारे और कमल आदी उपस्तित रहे विवाड़ी इंडिस्ट्रियल एरिया स्थित भुर्जी सूपर टेक इंडिस्ट्रीज में आग लग गई तेज गर्मी से बीच आग लगने से वहाँ मोजूद दमकल कर्मियों को आग बुजाने में भारी परिशानी का सामना करना पड़ा जानकारी केमसा कंपनी के जनरेटर में सबसे पहले आग लगी इसके बाद यह आग अन्य जग फैल गई इसके बाद कई स्थानों से दमकले याँ पहुंची और देर तक आग बुजानी की मश्या का चलती रही इंजिनियर्स पॉइंट खेर्टल ने नीट के बाद अब IIT एडवांस में भी आर्ट सेलेक्शन देकर इतियास रचा है इपी निदेशक आजाज चोदरे ने बताय कि नहोनार विद्यार्टियों ने अपने छेत्र संस्ता और मातापिता का नाम रोशंती किया है इनमें यश कुमार, यादाव, चारुगुपता, एना जोशी, हिमान्शु राही, दीपकुमार, रिया गुपता, पंगश कुमार और यश गुपता शामिल है इनका जे डवली एडवांस में चैन हुआ है महीं कई विद्यार्चों ने जे डवली मेंस में सम्भावी चैन कर अपने छेत्र का नाम रोशन किया है मातो रोडिस्तित एपी केरियर इंस्टिटूट पर सभी चैनित विद्यार्चों को माला पैना कर समानित किया गया बच्चों को मिठाए खिलाने के साथी आतिश वाजी भी हुई इसके अलबा जे डवली एडवांस में OBC रैंक 2143 हांसिल करने वाले यश्कुमार का जन्दिन भी बनाया गया चोधी ने बताये कि संस्ता पिछले कई वर्षों से बार्वी के साथी लगाता सलक्षन देती आ रही है खेरतल के महावर भावर में सोंबा को आईश्मान वैश्य माईला समिती द्वारा स्वास्त जांश्वी लगाया गया जांश्वीर में मेदान्त ओस्पिटल गुड़ाओं की स्पेशलिस्ट डॉक्टर हिमान्शू और हार्ट स्पेशलिस्ट ताइर खान ने रोगयों को देखा साथी उपयोगी परामस दिया इस मोके पर महावर मैला मंडल अद्रक्ष तरप्ती महावर महावर ट्रस्ट के अद्रक्ष अशोग डाटा, PCC सदस्य गिरिश डाटा, नेंजन लाल खंडिलवाव सतिश चोहान, माया देवी कांता गुपता, रेनु और राधा अधी मोजूद रहे जबकि मनसंचलन योगिश गुपता ने किया महावर पुर्षो के प्रचाप प्रसार कायकम के तैट खैरतल के हरसोली रोड इसित अंबेड कर भावन में भीम गाथा आउजित हो रही है जाटो समा संसान के अध्रक्ष राम बाबू जाटव ने बताय की गाथा की प्रस्तुती इटावा उत्रपरदेश की प्रसिद कलाकार रजनी अमवेड कर दे रही है यह कता 12 जून तक दोपर 12 वजेश शाम 4 वेज तक जाटो दमशाला में होगी खेरतल केव निकटवर्ती वल्लव ग्राम में अपने ससुर की हत्या करने के आरूपी दामाद गुलाब चंद को पुलिस ने 24 घंटे के भीतर गिरफतार कर लिया थाना दिकरी दिनिश कुमार मिना ने बताई कि उसके तलाश में एसपी के निर्देश पर कई पुलिस टी में रावाना की गई थी गुलाब चंद को रहवाडी में दपोश लिया गया आरूपी गुलाम राम परवानी नोहर भादरा अर्मानगर कर निवासी है तो गटन करने के बाद में टीवों ने तोद कारवए करते हुए आसपास से के सिसली फूटेज और परस स्टेंड एल्डिस्टेशन सर्चत अव्यान चलाया इसके तहत रिवाडी के पास से आरूपी पोदस्तिया किया गया और पास गजिबदार किया गया है मिल्जिम बरनाव में गुलाबचन पुत्र सोबाराम निगरसी नोहर हन्वानगड का एक दिवाला है जो मिया भीभी आपस में काके दिमसरमन चल रही थी तो इससे बात को लेकर दोनोबक्स का नवजब हुई और सुबह साड़े नो बजे कल इसने इस बार दात्र पास जाम लिया और चाकुशे उसके ससुल पर जान लिए आमला के जिसकी मोत हो गई और इसकी जो पत्नी थी निहा इसको इसने गया ज़िए गोंदगर उफखन के राजयोगांदी युवा मित्रों ने तैसिलदा रमिश खटाना को ग्यापन सोपा साथे फिर से बाहली की मांग उठाए गई इस मोदे पर पूर में आमरान अंशन के दोरान युवा मित्र राजकुमार गुपता की जान भी जा चुकी है आंदोलों के बास सरकार से वारता में देगे आश्वासन अब तक पूरे नहीं हो पाए है ग्यापन के अनुसार आदर्स आचार सहिंत अपसमापतों चुकी है और इन आश्वासनों पर अमल किया जाना चाहिए हमी जोरान अनिल कुमार, राजपालमीना, पंकस कुमार जाटव, फैजल गान, स्याहिद, पिंकी जाटव, दिक्षाव, सत्ताम सिंग आदियू पस्तित रहे हम राज्यू गांदी इवामित्र हैं जो पिछले राइस्तन सरकार के कारेकालों में कारे रत थे हमने सहिदिस मारक पर पिछले 33 दिन धरना दिया था हमारी बहाले के लिए तो राज्य सरकार के प्रतनिति मर्णल ने हम ये आसासन दिया कि आपको आचाश सहिता हटने के बाद वापिछ बहाल कर दिया जाएगा इसी प्लक्ष में इसमरण के रूप में हमने राज्य सरकार को मुख्यमंतरी के नाम ये आज ग्यापन जो तेहसंदार मोदे को दिया है क्रिशी वबादवरा खाद वीज विकरताओं के निक्षन का दोर जारी है इसी कड़ी में के शंगडबास में जाई जलिया गया स्युक्त निर्देशा कर्शी विस्तार खेरतल वीजय सिंग ने बताए कि यादो वीज भंडा पर बिना अनुमती की दोलाग सतर जार राजशी के बाज़रा वीज रखे गए थे इस किस्म के बीज की विकरी पर अनुमती नहीं होने के कारण 21 दिन के लिए विकर पर रोक लगाए गई है इसके लबा स्युक्त निर्देशा कर्शी ने इस फर्म से किटना शक के दो फिमसायक निर्देशा कर्शी ने एक नमूना लिया है वहें कर्शी अधिकरी आरती सैनी ने यादो कर्शी विकास केंदर पर उबरा के दो और सायक निर्देशा कर्शी ने एक नमूना लिया है अलवर में नीट की परिक्षा रद करने की मांग को लेकर अनेक छात्रों ने परदर्शन किया या छात्र राजिशी मावधालिक के सामने एक तरुए चात्र निता अंकित गुजर और राज वर्मा ने बताए कि हाली में नीट की परिक्षा हुई थी इसमें योग नहीं होने के बावजूद अनेक अबरतियों को अधिक नंबर दिये गए हैं ऐसी में उन्होंने नीट की परिक्षा दोबारा लेने की मांग की है परदरसन के नीट की परिक्षा हुई थे कुछ समय पहले उसका रिजल्ट की डेट से पहले ही तो रिजल्ट दे दिया और जिन बच्चों के नंबर उतने आने नहीं थे नंबर तो संब्व निए इस चीज की नंबर आए दूसरी बात है नेट के विद्दार्टियों ने अभी वह किया है आत्मात्य की है उनका जवाब दे सरकार नीट की परिक्षा रद्द करें दुबारे से परिक्षा करवाए आगे की मुख्य मांग है कि नीट परिक्षा र इस बेश पर हुई है जिन कारणों से हुई है हमारी मुख्य मांग हो है उनकार्णों में सुधार किया जाए मौजुदा लोगसाबा में 543 सांसदों में सिर्फ 74 माईला सांसद है जबकि 33 परतिश्यत परतिनिद्य तो लागू हो गया होता तो 181 सांसद होती पूर से लेकर वर्ष 2024 तक की लोगसाबा में मैला सांसदों की संक्या साइथ पूरे परिद्श्य पर एटियल ने रिपोर्ट प्रसारित की थी वहीं इसे लेकर प्रतिक्रियाई भी सामने आ रही है मैला कॉंग्रस कमेटी की प्रदेश सचु जीत कोर सागवान के अनुसार एंडिया ने म आगमी पंचाती राज और नगर निकाय के चुनाओं में मैलाओं को इस आरक्षन का लाब दिया जाना चाहिए अपना बादा करकी दिखाती है अब जो विजेपी वालों ने एक ढूंग और रचया है कि रावल गांदी ने कया था अपर हमारी सरकार आएगी तो मेलाओं को हमें एक लाग रपिया साल का देंगे सरकार बढ़ी नहीं जैंप पहली विजेपी वालों ने उन मेलाओं को द 15,000,000 रपिया हम मेलाओं को देंगे मोदी जी पहली वो 15,000,000 तो आप दे दो हमारों पर तो किछडबाद में उचाड़ना पहली आप 15,000,000 तो मोदी जीना हमेशे ही सरकार बढ़ी है छड़ से ये सरकार बढ़ी है तो मैं इसकी गोर्णेंदा करती हूँ महियाडो के रजैशिरी चोदरी ने का कि महिला आरक्षन को अब जल से जल लागू किया जाना चाहिए इस से आगामी पंजाती राज और निकाय चुनाओं के जरिये महिला अशर शक्तों अब किसी बिच अमदलब की जैसी की दहीज का हो या खुए भी महिलाओं के साथ जो भी अत्तचार हो जा एं उनके ये कानून तो गने है लेकिन उन पर उन पर पूर्न दूख से उन्हें लाब नीग भिलपा रहा है उन्हें मतलब की दिया तो जा रहा है थे संसत में या प लेकिन वो पिष्डी हुई अभी तो उनमें अगर मैलाओं को पून रूप से उनकी भागेदाई दी जाएगी उनको पागे लिया जाएगा तो अपना पूमी का पून रूप से निभाएंगी तो आप कहने मतलब है आराच्म दिये जाता तो 50% मैलाओं सांस दोदी आज 10% भ पूमी विदन है कि जो 50% आरक्षन जो देने की कह रहे हैं उसको लागू किया जाएगा उदर भासपा पार्शत में मैला मोचा की पदादिकरी शीला जांग ने कहा कि प्रदामंते नेंदर मोदी मैलाओं के बारे में सोचते हैं नई सरकार के गठन के बार संबंदित कानू जरूर लागू किया जाएगा महिला को राजनेतिक रूप से शशक करने का काम भासपा सरकार कर रही है महिला को दिया जाएगा और यए भाहता जिंदा पार्टी है कि जो महिलाओं के बारों में भंध्चण के सोचती है और जो हमारे आधन्य और प्दान मंत्री नरेंदर मोदी जी कहते हैं वो करते हैं मेडम पदारमंतिजी ने तीसरी बार सफत ली है आपको लगता है कि इस कारेकाल में महीलाओं को ये आरक्षन को लावू कर देंगे बिल्कुल कर देंगे और हमारे आधन्य नरेदर मोदी जी नहीं महीलाओं को आगे किया है और आगे रखेंगे और हंड्रेड परसेंट ये आरक्षन देंगे अलवर में चेतन एंकलेव के पास इसित आयोध्य धाम में भागवत कथा जारी है शेरिपो शोत्तम दास महाराज के तर्तिय पुर्निस्मर्ति में यह आईजन हो रहा है कथा के चोते दिन गंगा दास महाराज द्वारा धुरू को परंपत प्राप्ति इवं भागवान प्रतु आउतार आधी के प्रसंग सुनाएगे भागवत कथा में गोर्धन परक्रमा आश्रम के मेंत विर्दा नन दास महाराज भी पहुंचे साथ ही भागवान कुषेव किष्ण का जन्म समारविम नंदोसों मनाये गया आंत में सिक्षविद विनोश शर्मा ने प्रसा अद्वितन किया चलते चलते एक बाब फिर से नज़र डालेते आसकी हेरलाइन्स भूपेंदर यादों के कैबिनेट में आने पर अलवर वास्यों ने समस्याओं के समाधान की संजोई आस इस्टन कैनाल पर अमल और एंसयार से मुक्ते सहित इस्थाने उद्योगों में जोग की भी है अपेक्षा वही भास्पाईयों ने मनाया जश्न वेटरनरी होस्पिटल में पशू मित्र की मोद के मामने में मिनी सचेवाल पर किया धरना परदर्शन परिजनों ने हत्या के लगाए आरोप और मांगा मुआउजा समर्थन मूल्य के बजाए खोले बाजार में गेहूं बेचने के लिए रोजान दिखा रहे एक किसान हाथो आथ भुकतान मिलना है वजय और पानी नहीं मिलने पर पंप हाउस पर किया परदर्शर इसके अलकापूरी में वनी समस्या पर समचारों आज के लिए बस इतना ही दीजेपुरी टीम के साथ रविंदर तिवाड़ी को उजाजत नमस्काइब खबरें जो हमें सीधा जोड़ती हैं आपसे जिनका आपकी जिन्दिगी पर होता है सीधा असर खबर का मतलब है एक भरोसा और आपका भरोसा है हमारी जिम्मेदारी परोसा अलवर का